गूड मॉर्णिंग, और आप सबो का स्वागत है। अगर और अलिंडिया रेडियो के अंदर ने उसकी बात करें, तो कुछ भी इंपोर्टेंट नहीं है। नेक्स दो बात की गई है दा बिग पिक्चर के अंदर थंदर रेस्टराम के बारे में डिसकस करेंगें। तो चलिए डिसकसन स्टार्ट करते हैं। आवाजे निकलती है हलागि यह जोग्राफी का टर्म है। नेक्स बात करें। तो एकुलमेशन ऑफ एरोसोल, ग्लोबल वार्मिंग, इंक्रीजिंग पॉलिशन और सम अफ दे क्लाइमेट कॉज़ें। यह भी एक है क्लाइमेट के कॉज़ें। इसके कारण भी लाइटनिंग होता है। मौस्चर अबबिलिटी ऑफ सर्फेस हीटिंग जो मौस्चर है वह भी बहुत जैदे खरीब क्रॉप के कारण बहुत गर्म हो जाता है। लाइटनिंग में क्रॉप कल्टिवेशन इस समय का होता है। तो वह एस्पार्क करता है। और वे फॉरवड क्या होना चाहिए। तो देखो यहां पर क्या है बिल्डिंग टूरिस्ट प्लेसे इन सब जगह को चीजों को ठीक से ध्यान देना होगा बनाने में। सिंस्टाइज़ेशन लोकल लेवल पर लोगों को सिंस्टाइज करना होगा। दामनी एप है। अब कहीं भी आंसर में मेंसन कर सकते हो। और सेफ सेल्टर विलिजेज बनाना चाहिए गौवर्मेंट को यही सारी बाते कही जाते है। तो आज के डिसकेशन में इतना ही सिंस्टाइज बनाना चाहिए।